नमस्कार मैं हूँ अचारे पंगित गोयल और आज हम फिर से बात करने वाले हैं फैक्टरीज, कार खाने, वेपारी, स्थल पर लेबर से जुड़ी प्राबलम की बहुत बार, बहुत सारे लोगों ने ये बात कही कि आपकी वीडियो में या तो बहुत बड़ी-बड़ी बातें हो जाती है specific concerns related कुछ पताओ, जैसे की labor, जैसे की sales, जैसे की marketing, तो हर विशय में हम लोग बात कर सकते हैं आज हम बात कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ labor की, या staff की, या जो लोग आपकी factory को वाके में चलाने के लिए responsible होते हैं उनकी, कई बार ऐसा होता है कि जो labor है वो छोड़कर चली जाती है, कई बार labor आपका कहना नहीं मानती कई बार labor कहना मानती है, तो over demanding हो जाती है, कई बार skillful labor नहीं मिलती, कई बार quality नहीं बना पाती, कई बार कलेश बहुत ज़्यादा होते हैं, लड़ाई जगड़े बहुत ज़्यादा होते हैं labor से जुड़े इन सारे विश्यों के बारे में बात करेंगे step by step labor का room कहा होना चाहिए, और किन वास्तु दोश्यों के कारण आपको इस समस्या देखने को मिलती है, तो सबसे पहले शुरुवात करते हैं पहले नंबर की बात है, labor की ज़़ें हम बात कर रहे हैं, labor या staff इनका room कहा होना चाहिए, sitting कहा होनी चाहिए, मैंने staff से related एक अलग वीडियो बना रखी है, जहां पर वो लोग सब बैठ कर काम करते हैं, depends on कि वो क्या-क्या needs हैं, किस-किस तरीके काम करते हैं, मैं इसको by default पानके चल रहा हूँ, labor quarters की बात, जहां पर वो rest करते हैं, विश्र staff का कमरा कहां पर होना चाहिए, तो आपने बहुत बार सुना होगा कि labor southwest में नहीं होनी चाहिए, बहुत ज़्यदा demanding हो जाती है, बहुत ज़्यदा आप सभी लोगों से overpower करने लगते हैं, तो जब भी labor के आप कमरे बना रहे हैं, तो southwest मे नहीं होने चाहिए, आपकी पूरी factory है, पूरा जो compound है, उसका कभी भी shaded area, मतलब आपका constructed और non-constructed दो हो गए, माननों ये constructed है और ये non-constructed है, तो पूरे का ही grid करना है, उसका भी logic है आपको बताऊँगा, पूरे के grid के हिसाब से, ideal or the best location निकलती है, south, south, east direction, constructed के हिसाब से नहीं, पूरे के हिसाब से, उसका reason क पूरे के हिसाब से आप बनाओगे, तो इनका shed area अलग होगा, तो वो आपकी अगनी को विचलित भी नहीं करेगी, माननों ये अपने पास रहते हैं, black color को पसंद करते हैं, इनके team shed अक्सर black होते हैं, पानी का काम करते हैं, कुछ अलग तरीके का खाप ही रहे हैं, तो आपक terrace दो सबसे उपर वाली बात होती है, तो सबसे पहले हमने इस बात का ध्यान दिया, south south east, दूसरे number की direction कौन सी है, south south west, अब यहाँ पर ऐसा देखा जाता है कि यह जो labor है, कि निकमनी हो जाती है, लेकिन कब होती है निकमनी, जब आप इनसे काम करवा रहे हो इस दिशा में, जब इस सोने जा रहे हैं, छटें बिल्कुल अलग-अलग हैं, तो बिल्कुल फरक नहीं पड़ेगा, छट एक है, तो पहली preference south south east की है, second preference south south west की है, थार जो दिशा हमारी निकल कर आती है, वो आती है east south east, और उसके बाद आती है north west, या west north west भी यहाँ पर चलता है, यह जो आपके लिए काम करते हैं, क्योंकि labor क्या है, उसको आपकी और आपको उसकी ज़रूरत है, हमेशा इनके दिमाग में कुछ ना को चलता रहता है, हमेशा इनको confidence यह अगनी चाहिए, power चाहिए, ताकि यह बने रहें, south south west है ही गंदर्व की, जो production देखती है, जो यह देखती ह कि आपकी शरीर में या आपकी factory में क्या रहना चाहिए, क्या नहीं रहना चाहिए, और जो गंदगी अगर इनके आसपास हो जाती है, तो उसका impact आपके पास नहीं आएगा, और west north west, क्योंकि वो आप अगर किसी west direction में बनाते हैं, तो वो अपने बारे में सोचने लग जाए उसके बाद हम इस बात को देखते हैं, कि labor quarter जब आपने decide कर लिए, अब अलग-अलग symptoms की बात करते हैं, कौन-कौन से वास्तु दोष, अलग-वे तरीके की समस्या देते हैं, number one, आपके labor quarter अगर सही जगे पर हैं, तो गलत हैं, तो आपको उसको cut करना पड़ेगा, उसकी remedy क देखते हैं, अगर वो सही जगे अपर हैं, या अगर वो गलत थे, आपने उसकी remedy कर ली, तो second point क्या निकल कराता है, labor की आपस में लडाई बहुत होती है, अब यह कहोगी, यह बहुत ही common है, labor है, तो उनकी आपस में होई सकती है, क्योंकि बहुत सारे लोग रहते हैं, उनक इस लाई का इंपाक्ट आपके उपर बहुत ज़्यादा पड़ता है, वेपार के उपर पड़ता है, production unit बंद होगी, आज हम काम नहीं करेंगे, दंगा कर दिया, एक दूसरे लड़ लिए, भाग गए, कर गए, इसलिए हमेशा आप देखना, आपके यहाँ पर, south east में गड आपको मिलेगी, labor है, skillful है, सब कुछ है, all of the data लड़ाई करेगी, भाग जाएगी, जिससे आपकी production unit बंद हो सकती है, अगर यह सब चीज़े है, south east का गड़ा है, तो उसको भरवाना पड़ेगा, blue black color को remove कराना होगा, toilet है, तो उसके आंस पास red color की tape या copper की strip लगा कर, treatment किया जा सकता है, या करना चाहिए, उसके बाद में बाताती है, labor जब आपका कहना नहीं मानती, रूम सही जगह पर है, या रूम का treatment हो गया है, फिर भी अगर आपका कहना नहीं मानती, तो कहां पर गड़बर देखी जाती है, south west के अंदर, जब भी ऐसी ही चीज़े, blue black color, green color, ग रांगन में होगी, आपके constructed area में होगी, तो आपका staff या आपकी labor आपका कहना कभी भी नहीं मानेगी, उनको जो खुद को ठीक लगेगा, वही करते रहेंगे, और उसी के हिसाब से अपना जीवन चलाते रहेंगे, number three, अगर आपको ऐसा लगता है कि वो quality नहीं बनाती, यहा quality के issues आ रहेंगे, again quality के issues के लिए, जब labor के कारण quality के issue आ रहेंगे, ध्यान से समझना इस बात को, overall quality की बात नहीं कर रहा, labor के कारण quality के issue आ रहेंगे, तो आपके same problem आपको देखने को मिल सकती है, कि southwest में ये सारी चीज़ें, गड़ा, blue black color ये toilets, उपाए क्या करना है, southwest मे ये आपको लगानी है, इससे आपको काफी अराम हिलेगा, और आपकी quality अच्छी हो सकती है, quality को और बहतर करने के लिए मैं आपको एक देवता remedy भी यहाँ पर बता रहा हूँ, उससे बहुत ज़्यादा आपको फायदा हो सकता है, एक remedy होती है, पित्रा, इससे आपकी quality काफी उसके बाद हम बात करते हैं, हमने quality की बात करी, हमने relationships की बात करी, हमने ये भी देखा कि जब वो आपसे overpower हो जाती है, तब क्या होता है, एंचो था, अपने mode से बार बार labor चले जाना, या आम भाशा में बात करी जाए, तो labor ना टिकना, आई, 8 महीना काम किया, और चली अगर labor डिक जाते हैं, बहुत आम सा concern है, labor ना डिकने का बहुत बड़ा reason है, आपके north direction के अंदर, वास्तु दोश का पाया जाना, क्या वास्तु दोश, toilet होना, या लाल रंग होना, अब यहाँ पर गड़ा अच्छा है, लेकिन अगर यहाँ पर platform उंचा है, कोई store room बन गया या पूडा कबाड आ गया, या labor room आ गया, या कोई लोग वहाँ पर बैटने लग दे, या लाल रंग आ गया, तो आपकी labor frequently चली जाती है, और similar way में इसी concern के लिए आपको फिर से अगनीक होने हैं, कि south east direction को भी देखना है, तो labor से जुड़े यह चार basic concern, चाहे है वो कहना न मानना, आपस में लडाई होना, उसके करणा आपका production रुखना, उनकी quality का issue, relationship का issue, या overpower कर देना, या last but not the least, रुखना नहीं, आपके पास ना रुखना, अगर यह सारी समस्रें आपको labor related आते हैं, तो यह सारे उपाय आप कर सकते हो, पित्र जो मैंने आपको बताया, इसको कैसे activate किया जाता है, आपके जो भी factory है, उसमें एक southwest राया, southwest में दो हिस्से किये जाते हैं, उस दुसरे हिस्से का नाम है, पित्र, पित्र वाली जगे पर जाकर आपको brass के studs, तीन brass के studs लीजिए, या मैं यूं कहूँगा, इस pen के जो लगभग pen का उपरी हिस्सा, इतना ह इसके तीन cylinders बनवा लीजिए brass के, उसको जमीन में डाल दीजिए, देवता oils आते हैं, उनका इस्तिमाल कर लीजिए, कुछ भी नहीं है, तो yellow color की tape पांच पांच इंच की जाकर उस जगे पर लगा दीजिए, उसका एक पूरा का पूरा grading होती है, जो आप बड़े ही अराम से अलग-अलग लोग हैं, उनसे करवा सकते हो, ड्राफ्टमेंज अवेलबल हैं, उनसे आप करवा सकते हो, उस जगे पर जाकर इसको अराम से secure कर लीजिए, लेबर से रिलेटेड प्रॉब्लम आपकी life में, आपकी factory में फिर से कभी नहीं आने वाली, और अब से मैं हर पार को आप सभी industrialist से या सभी लोगों से जिनको समस्या हैं मिला करूँगा, उसमें register करवाने के लिए कि आप लोग मुझे मिल पाएं और अपनी समस्याओं का समधान पा सकें, मिलने के बाद आपको call करता है 8588882012 या 42 पर या वहाँ पर whatsapp message पर drop कर देना है, ताकि आपकी appointment fix हो, हम लोग मिलें और मैं आपकी समस्याओं का समधान कर सकूँ, बहुत बहुत धन्यावाद, अभाद और खूब सारा प्यार